Hello everyone, welcome back to this channel. तो डिलीवरी के बाद स्किन कलर डार्क हो गया है या प्रेगनेंसी में ही आपके pigmentation स्टार्ट हो गए थे, ब्लैक स्पॉट्स आ गए थे, जो आपने सोचा कि डिलीवरी के बाद धीरे धीरे चले जाएंगे बट अभी तक नहीं गए हैं। तो ये क्या रीज़न होता है इनका कि जो प्रेगनेंसी में जो डार्क स्पॉट्स आ जाते हैं, झाइयाँ आ जाती हैं, वो क्यों आ जाती हैं और डिलीवरी के बाद ये कब तक ठीक होती हैं और कैसे ठीक होती हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे और वीडियोस के लिए। इसका जो एक जो मेन रीज़न है ना वो आप सबको पता होगा कि प्रेगनेंसी में जो हमारी बॉडी में प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन, ये जो मेन हार्मोन्स होते हैं, इसे प्रेगनेंसी हार्मोन्स भी कहते हैं, ये हमारी बॉडी में पीक पर होते हैं। तो इन्हीं की वजह से जो melasma प्रोडक्शन है हमारी बॉडी में बढ़ जाता है। तो ये melasma ही हमारी स्किन को pigmentation देता है, पिगमेंट करता है। तो इस melasma की वजह से ही हमारी स्किन पे डार्क पैचेस आ जाते हैं, pigmentation आ जाता है, चिक्स पे आ जाते हैं, नोज़ पे आ जाता है, फोरहेड पे आ जाता है, किसी किसी के नेक पे आ जाता है, अपर बैक पे आ जाता है, इनर थाइस पे आ जाता है। अभी किन लोगों में ज़्यादा होता है, अगर आपकी जो ड्राई स्किन है तो आपने देखा होगा कभी ना प्रेगनेंसी में किसी किसी के बहुत ग्लो आ जाता है, एकदम से जो स्किन है एकदम शाइनी हो जाती है, बाल बहुत अच्छे हो जाते हैं। किसी किसी के होता है कि स्किन पे बहुत पिंपल्स आ जाते हैं, रैशेज़ आ जाते हैं, स्कार आ जाते हैं या बम्प्स आ जाते हैं, स्पेशली फेस पर और चिक्स पर। तो इसका रीज़न होता है कि जो प्रेगनेंसी में हमारा जो बॉडी एक नेचुरल ऑयल प्रोड्यूस करती है उसका जो प्रोडक्शन है इंक्रीज़ हो जाता है। तो अगर किसी की स्किन ऑलरेडी ड्राई है तो उनकी बॉडी में अगर जो स्किन में ऑयल प्रोड्यूस होने लगेगा ज़्यादा तो उनकी जो स्किन है बहुत शाइनी हो जाती है, क्योंकि वो ऑलरेडी ड्राई स्किन थी तो वो हील होने लगती है, ड्राइनेस उसकी जाने लगती है। और वहीं अगर आपकी ऑलरेडी ऑयली स्किन है और फिर से अगर आपका जो ऑयल प्रोडक्शन है स्किन का बढ़ गया है तो वही आपको लगेगा कि बहुत पिंपल्स हो रहे हैं, डार्क पैचेस हो रहे हैं, रैशेज़ हो रहे हैं, झाइयाँ आ रही हैं स्किन पे। तो ये सब होता है प्रेगनेंसी हार्मोन्स की वजह से और ये सब परमानेंट नहीं रहता है। जैसे ही आपकी डिलीवरी होती है आपका जो हार्मोन्स है वो सेटल डाउन होने स्टार्ट हो जाते हैं और धीरे धीरे जो आपके melasma हो गया है, डार्क पैचेस हो गए हैं, झाइयाँ हो गई हैं, ये सब धीरे धीरे रिड्यूस होने लगते हैं। तो उसमें दो से तीन महीने का टाइम लग जाता है या किसी को जल्दी भी हो सकता है या किसी के होता है इससे ज़्यादा टाइम भी लग जाए। और कुछ लेडीज़ में ये भी होता है कि ये परमानेंट रह जाता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक तो आपका जो स्किन केयर रूटीन है आपका जो आप प्रेगनेंसी में फॉलो कर रहे थे या जो आप डेली आपका एक रूटीन जो है वो आपको प्रेगनेंसी में भी फॉलो करना है और प्रेगनेंसी के बाद डिलीवरी के बाद भी करना है। जैसे कि हम क्लिनजिंग करते हैं, सीरम लगाते हैं, फिर मॉइस्चराइज़र लगाते हैं और सनस्क्रीन लगाते हैं। अब इसमें जो सनस्क्रीन है वो मस्ट है। सनस्क्रीन आप घर में हो, ऐसा नहीं है कि जब आप घर से बाहर जा रहे हो तभी आपको सनस्क्रीन यूज़ करना है। जब आप घर में हो तब भी आपको जो यूवी रेज़ है वो हमारे घर में भी होती हैं, तो वो आपको यूवी रेज से बचाती हैं। क्योंकि जब हम धूप में जाते हैं ना बाहर तो हम देखते हैं जो सन टैन हो जाता है वो melasma की वजह से ही होता है। तो इसलिए आपको धूप से खुद को बचाना है। यूवी रेज के कांटेक्ट में आके हमारी बॉडी में melasma ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, तो आपको धूप से खुद को बचाना है, सनस्क्रीन हमेशा लगाना है। और आपको क्या करना है कि डिलीवरी के जस्ट बाद अपना जो स्किन केयर है आपको स्टार्ट कर देना है।
उस टाइम अगर हम थोड़ी लापरवाही करते हैं कि हाँ अपने आप चला जाएगा, कुछ दिनों के बाद चला जाएगा, लेकिन वो नहीं जाता है और ज़्यादा गैप आ जाता है, फिर उसको रिड्यूस करना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। सेकंड इसके लिए ये भी है कि आपकी डाइट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जो स्किन है हमारी बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन है, तो जो भी हम डाइट लेते हैं तो उसका जो बहुत बड़ा जो पार्ट है ना, जो भी न्यूट्रिशन है वो हमारी स्किन को जाता है। तो इसलिए अपनी डाइट पे ज़रूर फोकस करिए कि आप क्या खा रहे हो। आपको विटामिन सी, आपने सुना होगा कि हमारी स्किन को ब्राइटन करता है, तो विटामिन सी आपको ज़रूर इंक्लूड करना है। विटामिन सी के लिए आप खट्टे फल हैं, सिट्रस फ्रूट है, वो आप खा सकते हो। आंवला है, आंवला खा सकते हो। शकरकंद आता है जिसे हम स्वीट पोटैटो कहते हैं, वो अपनी डाइट में इंक्लूड करो। तो ऐसी चीज़ें आपको जिसमें विटामिन सी हो वो आपको ज़रूर लेनी है, और फॉलिक एसिड हो। ये जैसे डिलीवरी के बाद कुछ टाइम तक तो हम फॉलिक एसिड टैबलेट्स भी लेते रहते हैं सप्लीमेंट, तो वो भी आपको सिक्स मंथ्स तक कंटिन्यू करनी है। तो ये सब हेल्प करती है आपकी स्किन को साथ साथ रिपेयर करने में। जैसे आपकी बॉडी रिपेयर हो रही है, आपके हार्मोन्स दोबारा से सेटल डाउन हो रहे हैं, तो धीरे धीरे आपकी स्किन भी वापस अपने जो नेचुरल टोन है, नेचुरल कलर है, उसमें आ जाती है। और अगर आपकी स्किन बहुत ड्राई है तो आपको क्या करना है कि जब आप नहाने जाते हो तो साथ में कोकोनट ऑयल लेके जाओ, और नहाने के बाद मतलब तुरंत नहाने के बाद आपको क्या करना है, पूरी बॉडी पे कोकोनट ऑयल ज़रूर अप्लाई करना है। तो इससे क्या है कि ड्राइनेस आपकी बॉडी में हील होगी, क्योंकि प्रेगनेंसी में भी बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो जाती है, बहुत ज़्यादा हमें इचिंग होती है, जिससे कई बार होता है कि हम जहाँ स्क्रैच मार्क्स हैं वहाँ हम इचिंग कर देते हैं तो वो स्किन ख़राब हो जाती है, तो वो एक तरह का परमानेंट डैमेज हो जाता है। तो इसलिए प्रेगनेंसी में ही अपनी केयर करना स्टार्ट कर दो, जिससे कि डिलीवरी के बाद जो आपकी स्किन है वो ख़राब ना हो, या जो हम कहते हैं कि परमानेंट पैचेज आ जाते हैं, या किसी के होता है कि रैशेज़ हैं या दाने हैं, कभी-कभी होता है कि कुछ एरियाज़ में वो परमानेंट रह जाते हैं, तो वो सब आपको नहीं होगा अगर आप प्रेगनेंसी में ही अपना जो स्किन केयर है वो स्टार्ट कर देते हो। और अगर अब डिलीवरी हो गई है तो कुछ घबराने की बात नहीं है, तो वो अभी भी रिपेयर हो सकता है, रिकवर हो सकता है अगर आप सही से डाइट लो और अपना जो स्किन केयर है वो अच्छा रखो। और उसी के साथ आपका जो वाटर इनटेक है, पानी है, वो आपको बहुत अच्छे से पीना है, क्योंकि अपनी बॉडी को जब आप डिटॉक्स करते हो तो उसके लिए पानी बहुत अच्छा रोल प्ले करता है। आपका डिटॉक्सिफिकेशन भी बहुत ज़रूरी है आपकी स्किन को हेल्दी रखने के लिए। और आपको ऐसे प्रोडक्ट्स जो मार्केट में बहुत प्रोडक्ट्स ऐसे मिलते हैं जो आपको पिगमेंटेशन को रिड्यूस करते हैं, melasma को रिड्यूस करते हैं, या जो after pregnancy, post pregnancy skin care products आपको मिल जाते हैं, बट आपको वाइजली चूज़ करना है जिसमें बहुत ज़्यादा केमिकल्स ना हो, उनकी इंग्रेडिएंट्स चेक करके ही आपको यूज़ करने हैं। और, और जो आप नहाने के लिए भी जो भी सोप यूज़ कर रहे हो वो भी बहुत ज़्यादा केमिकल बेस नहीं होना चाहिए। और स्किन केयर के लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो शेयर किया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें आपको वही सब ऑप्शंस मिल जाएंगे जो भी हम उपटन बनाते हैं, फेस पैक बनाते हैं, जो होममेड होते हैं, वो आपको उस वीडियो में मिल जाएंगे, तो वो आप वीडियो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। और अपने स्किन केयर रूटीन में वंस अ वीक और ट्वाइस अ वीक आप स्क्रबिंग भी ज़रूर इंक्लूड करो। स्क्रबिंग अगर आपकी बहुत ज़्यादा स्किन ड्राई है तो बहुत ज़्यादा रब मत करो स्किन को, क्योंकि वो स्किन को और डैमेज करता है। बट अगर आपकी स्किन ऑयली है, मतलब नेचुरल स्किन है, तब भी आप ये कर सकते हो। और प्रोडक्ट्स आप ऐसे चूज़ करो जिसमें हाइड्रोक्विनिन हो ये क्या करता है कि melasma जो डार्क स्पॉट्स होते हैं उसको रिड्यूस करने में हेल्प करता है। हाइलुरोनिक एसिड हो, मतलब ऐसे हो या विटामिन सी बेस हो, जो आपकी स्किन को एक्चुअल में रिपेयर करने में हेल्प करते हैं। अगर आप मुझसे कुछ सजेशन पूछो तो मैं आपको कुछ रिकमेंड कर देती हूँ कि मैं जो यूज़ कर रही हूँ वो दमक का है, दमक डेली एसेंशियल्स का फेस क्रीम है और साथ में सनस्क्रीन है। ये आपकी स्किन को ब्राइटन करने में भी हेल्प करता है। विंटर्स हैं या ऑलरेडी अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आपको ये लॉन्ग आवर्स तक मॉइस्चर भी प्रोवाइड करता है। ये प्रोडक्ट्स आप अमेज़न से भी परचेज़ कर सकते हो। आप सर्च बार में अगर ये प्रोडक्ट्स नेम लिखोगे तो आपको मिल जाएगा। इंस्टा पे भी जो ब्रांड पेज है दमक स्किन केयर, वहाँ पे भी आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करके ऑर्डर कर सकते हो। और साथ में आपके जो pigmentation हैं या डार्क स्पॉट्स हैं या एक्ने स्कार रह जाते हैं उसको भी रिड्यूस करता है। होप ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल है कि डिलीवरी के बाद जो डार्क स्किन हो गई है या डार्क पैचेज हो गए या melasma हो गया, झाइयाँ हो गई है, उनको हम कैसे ठीक कर सकते हैं। और बहुत जल्दी रिजल्ट मत एक्सपेक्ट कीजिएगा क्योंकि इनको जाने में टाइम लगता है। कुछ में होता है कि जैसे मेरे साथ जो हुआ कि मेरी फर्स्ट जो प्रेगनेंसी थी उसमें मेरे स्किन पे बहुत ग्लो आ गया था, मेरा हेयर फॉल बिल्कुल पूरी तरह से बंद हो गया था। बट सेकंड प्रेगनेंसी में मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो गई थी और इतनी ड्राई हो गई थी कि मैं डेली दो से तीन बार अपनी बॉडी पे कोकोनट ऑयल अप्लाई करती थी। आ, तो ये again thanks to pregnancy hormones ये बहुत मेजर रोल प्ले करते हैं कि आपकी स्किन प्रेगनेंसी में कैसी रहेगी या डिलीवरी के बाद आपकी स्किन कैसी हो जाएगी, तो हार्मोन्स का बहुत रोल आता है। और इसी के साथ आपको स्ट्रेस नहीं लेना है। अगर आप स्ट्रेस लेते हो तो फिर से आपकी जो हार्मोन्स हैं वो इम्बैलेंस होने लगते हैं, तो आपकी स्किन पे वो असर आपका दिखाई देता है। क्योंकि अगेन स्किन जो है एक लार्जेस्ट ऑर्गन है आपकी बॉडी का, तो जो भी इंटरनली अगर आप खा रहे हो या आपके अंदर कुछ भी अगर चल रहा है तो स्किन पे उसका इफेक्ट ज़रूर दिखाई देता है। तो इसलिए अच्छा खाइए, हैप्पी रहिए, पानी अच्छे से पीजिए और जो भी प्रोडक्ट्स आप अपनी स्किन के लिए चूज़ कर रहे हो वाइजली चूज़ कीजिए। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ऐसी और वीडियोज़ के लिए। Thank you for watching.